नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 500 साल बाद बना दुर्लभ महासंयोग आज 12 अप्रैल को कामदा महाएकादशी। गाय को खिला दें ये एक छोटी सी चीज, रोडपति से करोड़पति होने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी हिंदू नववर्ष की पहली एकादशी होती है। इस एकादशी को कामदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। जैसे कि इसके नाम से ही प्रतीत होता है कि यह एकादशी सभी कामनाओं यानी कि सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाली है। मान्यता है कि कामदा एकादशी का व्रत करने से भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा से सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है। ब्रह्म हत्या जैसे महापाप भी इस एकादशी के प्रभाव से, इस एकादशी व्रत के प्रभाव से मिट जाते हैं। कामदा एकादशी के दिन भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन किया जाता है। इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन कर व्रत करने से भगवान लक्ष्मी नारायण की असीम कृपा और मनचाहे वरदान प्राप्त होते हैं। घर में सुख समृद्धि आती है और अंत में मोक्ष की प्राप्ति होती है। दोस्तों, इस बार कामदा एकादशी तिथि को लेकर कन्फ्यूजन बना हुआ है, क्योंकि इस बार यह तिथि 12 अप्रैल को सुबह चार बजकर तेईस मिनट पर शुरू होगी और 13 अप्रैल को सुबह पाँच बजकर दो मिनट पर समाप्त होगी। इसलिए उदया तिथि के हिसाब से दोनों ही दिन एकादशी रहेगी, लेकिन एकादशी का व्रत रखना 12 अप्रैल को श्रेष्ठ रहेगा, यानी कि आज के दिन श्रेष्ठ रहेगा, क्योंकि आज 12 अप्रैल को पूरे दिन एकादशी तिथि रहेगी और आज सूर्योदय के समय तिथि रहेगी। 12 अप्रैल का व्रत रखने वाले भक्त 13 अप्रैल को व्रत का पारण करें। व्रत पारण करने का शुभ मुहूर्त है इस बार दोपहर एक बजकर, यानी कि 13 अप्रैल को दोपहर एक बजकर उनतालीस मिनट से दोपहर चार बजकर बारह मिनट तक रहेगा। साथ ही साथ एकादशी व्रत का पारण हरिवासा समाप्त होने के बाद ही करना चाहिए और 13 अप्रैल को हरिवासा दस बजकर अंठावन मिनट पर समाप्त होगी, इसलिए भूल कर भी दस बजकर अंठावन मिनट से पहले व्रत का पारण ना करें। इस बार इस एकादशी पर सर्वार्थ सिद्ध योग भी बन रहा है, जिससे इसका महत्व और अधिक बढ़ गया है। यह योग पूजन, व्रत और उपाय के साथ शुभ कार्यों के लिए बहुत ही शुभ माने जाते हैं। इस दिन भगवान विष्णु माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए गौ माता की सेवा अवश्य करनी चाहिए। मान्यताओं के अनुसार इस दिन गौ माता की सेवा करने से घर में सुख समृद्धि आती है और जीवन में खुशहाली आती है। एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु को समर्पित होता है और इस दिन माता लक्ष्मी जी भी काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं। इस दिन भगवान विष्णु जी के साथ साथ धन की देवी माँ लक्ष्मी जी की भी कृपा प्राप्त करने के लिए माँ लक्ष्मी जी का विशेष रूप से पूजन किया जाता है। आज की इस वीडियो में हम आपको इस पावन दिन पर करने वाला एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी जी की असीम कृपा प्राप्त होगी।
सबसे पहले तो आपको उपाय करने के लिए आपको सुबह सूर्योदय से पहले उठ जाना चाहिए और नहा धोकर स्वच्छ वस्त्र धारण कर लें। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि वीडियो को आप पूरा अवश्य देखें, साथ ही वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करिएगा। दोस्तों, बता दें कि नहा धोकर के फिर आप पूजा स्थान पर साफ़ सफ़ाई करें और भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के पास एक आप दीपक जलाएँ। और दीपक जलाने के बाद आप भगवान विष्णु जी को पीले पुष्प, पीले वस्त्र और पीले फल अर्पित करें। माता लक्ष्मी जी को इस दिन लाल पुष्प, लाल फल और लाल वस्त्र अर्पित करें और फिर भगवान विष्णु जी के ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करें और माता लक्ष्मी जी के ओम महालक्ष्मी नमो नमः इस मंत्र का जाप करें। फिर आप क्या करें कि आप भगवान को भोग लगाएँ, गुड़ घी का भोग लगाएँ और थोड़े से हल्दी का माथे पर तिलक लगाएँ। यानी एक पात्र में आप गुड़, हल्दी और घी वगैरह सब कुछ रख लें और थोड़ी सी मिश्री भी रख लें और भगवान को भोग लगाएँ, माता लक्ष्मी जी को भी भोग लगाएँ। उसके बाद आप आटा ले लें और आटे को शुद्ध जल से गूंद करके आप एक रोटी बना लें। एक रोटी बनाने के बाद फिर आप किसी पात्र में पूजा स्थान पर रख दें इस रोटी को और इस रोटी में जो आपने भोग लगाया है भगवान विष्णु जी को, गुड़ घी का और थोड़ी सी जो हल्दी आपने उनके माथे पर तिलक लगाया है, इस हल्दी को भी इस रोटी में रख लें और थोड़े से मिश्री रख लें और इस रोटी को ले जाकर आप चुपचाप गाय को अपनी मनोकामना बोलते हुए खिला दें। जो आपकी मनोकामना हो, आप नौकरी, व्यापार, बिजनेस, कारोबार, किसी भी प्रकार की मनोकामना है, आप बोलते हुए गाय को खिला दें। दोस्तों, एकादशी के दिन गाय को रोटी खिलाने से विशेष फलों की प्राप्ति होती है। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त होती है, क्योंकि गाय में सभी देवी देवताओं का वास होता है। तैंतीस करोड़ देवी देवताओं का वास होता है, उसमें माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी का भी वास होता है। इसलिए गाय को ये एक रोटी जब खिला देंगे, उसके बाद अपनी मनोकामना बोलें और वापस आप मुड़कर चले आएँ। दोस्तों, एकादशी के दिन गाय की सेवा करना बहुत ही शुभ माना जाता है। गाय को आप अपने घर की पहली रोटी एकादशी के दिन जरूर खिलाएँ और उसमें गुड़, थोड़ा सा घी और थोड़ी सी हल्दी डाल के खिलाएँ। आप ऐसे भी खिला सकते हैं जैसे कि आप घास ले सकते हैं, घास में एक रोटी रख लें, थोड़ा सा उसमें गुड़ और घी रख के थोड़े से चाहें तो काले तिल भी डाल सकते हैं और गाय को चुपचाप जाकर खिला दें तो भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का असीम कृपा प्राप्त होगी। धन धान की कभी भी कमी नहीं होगी। चारों दिशाओं से धन के आगमन होंगे। धन संबंधित समस्याएँ आपकी खत्म हो जाएगी। नौकरी, व्यापार हर तरह से आपको तरक्की मिलेगी। गाय को रोटी खिलाना बेहद शुभ और श्रेष्ठ माना गया है। ऐसे में आपकी गरीबी भी दूर हो जाएगी, रोडपति भी बन जाएँगे करोड़पति और सुख शांति से जीवन यापन होगा। घर में कलह क्लेश नहीं होंगे और घर में धन संबंधित समस्याएँ दूर हो जाएँगी। एकादशी तिथि बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। इस दिन गाय के पास एक दीपक भी जलाएं। गाय अगर आपके मुख्य द्वार पर आ गई है तो उसे एक रोटी खिलाएं, न कि उसे मारे और न भगाएं। गाय को इस दिन आप डांटे फटकारे भी ना, गाय की सेवा करें और गाय के चरणों का आप आशीर्वाद जरूर लें, क्योंकि ऐसा करने से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, आज कामदा एकादशी है और कामदा एकादशी का पावन पर्व पर गाय को आप एक रोटी जरूर खिला दें। आप कुछ खिलाएं ना खिलाएं, आप गुड़, घी और तिल से बने लड्डू भी आज खिला सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है समय तो आप गुड़, घी और तिल से बने लड्डू भी खिला सकते हैं, या फिर आप चाहें तो एक रोटी ले लें, लेकिन रोटी बासी नहीं होनी चाहिए। याद रखिएगा, ताज़ी रोटी आपको जो बनानी है, ताज़ी रोटी ही आपको खिलानी है गाय को, बासी रोटी कभी नहीं खिलानी चाहिए। यानी आपके घर में जो पहली रोटी बने उसे आप गाय को निकाल दें और गाय को उसमें आप गुड़, घी, आप चाहें तो हल्दी रख लें, मिश्री रख लें और गाय को चुपचाप खिला दें। ऐसा करने से भगवान विष्णु की असीम कृपा प्राप्त होती है। एकादशी का तिथि, एकादशी का जो दिन होता है बहुत ही महत्व होता है। इस दिन चावल वगैरह भी नहीं खाना चाहिए। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा आराधना करनी चाहिए। दिन दुखियों को दान करना चाहिए। इस दिन गरीबों को दान करें और गरीबों की मदद करें, वस्त्रों का दान करें, गुड़ घी का आप और साथ ही साथ तिल का दान करें तो विशेष लाभ होता है। और गाय को आप अगर इस दिन कुछ यानी विशेष वस्तु खिला दें तो विशेष लाभ होगा, यानी कि जो आपने भोग लगाया है ज़रूर आप खिला दें, या फिर आप चाहें तो आप रोटी में गुड़ भी डाल के खिला सकते हैं अगर कुछ भी नहीं है तो, तो इससे भी लाभ होगा। तो दोस्तों, आज कामदा एकादशी का पावन पर्व चल रहा, मनाया जा रहा है, इसलिए गाय की सेवा करिए, गाय को एक रोटी जरूर खिलाइए। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय भगवान विष्णु, जय माता लक्ष्मी।